अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं बना रही हूँ मज़ेदार से टिक्का आलू और ये बहुत टेस्टी बनेंगे। घर में आलू अंडे सबके मौजूद होते हैं तो गर्मी में ये रेसिपी झटपट बन जाएगी और इतनी औसम बनेगी कि बच्चे आपसे कहेंगे कि मम्मा ये बार बार बनाइए। तो चलें शुरू करते हैं रेसिपी। पतीली में आपने फाइव टेबल स्पून या वन थर्ड कप जो है ऑयल ले लेना है, गरम कर लीजिए और फिर उसमें हमने अनियन डाल लेनी है। अनियन को हमने ज़्यादा नहीं, हमने ऐसा कोई पकाना, ब्राउन नहीं करना। जब इसका कलर थोड़ा वाइट हो जाए तो फिर इसमें हम शामिल कर देंगे हरी मिर्चें और लहसुन और इसको डाल के भी हम थोड़ी देर पका लेंगे। हमें बस इसका कच्चापन जो है वो ख़त्म करना है। उसके बाद मैंने थोड़ा सा कोरिएंडर डाल दिया था, हरा धनिया, इसको भी मैं इसके साथ थोड़ा सौते कर लूँगी। वेजिटेबल्स हमारे पक चुके हैं, अब इनको हम निकाल लेंगे किसी भी प्लेट में। आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। अब हमने जब अपनी सब्जियां प्लेट में निकाल ली, उसके बाद उसी ऑयल में मैंने आलू जो हैं वो शामिल कर दिए थे और मैं इनको थोड़ी देर के लिए एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी। अब मैं ऐड करूँगी मसाले, सॉल्ट हस्ब ज़ायका, हल्दी two pinches, chilli flakes half teaspoon और अब इसको हम दो मिनट फ्राई करेंगे ताकि मसालों का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और आलू भी थोड़ा कलर पकड़ लें। तो बस एक से दो मिनट के लिए इसे पका लीजिए। ये देखें कितना खूबसूरत कलर आया है। अब इसमें मैंने थोड़ा सा पानी शामिल कर दिया था, हाफ कप इसमें आप पानी डालिए इतना कि बस आलू हमारे गल जाएं। और इसको मैंने दस मिनट के लिए कवर करके रख दिया था मीडियम फ्लेम पे। और जो सब्ज़ी हमने फ्राई की थी, प्याज, हरी मिर्च और लहसुन, अब मैं उसको एक मिक्सर में ब्लेंड कर लूँ। एक स्मूथ सा हमने पेस्ट तैयार कर लेना है। तो जी हमने ये सारी सब्जियां डाल दी हैं। हमने आधा कप दही शामिल कर लेना है और फिर इसका एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेना है। ब्लेंड करते हुए अगर पानी की ज़रूरत हो तो आप अपने हिसाब से थोड़ा बहुत ऐड कर लीजिएगा, वैसे दही डालने के बाद इसमें ज़रूरत नहीं होती। तो ये देखिए अच्छा सा हमारा पेस्ट रेडी है। आलू चेक कर लेते हैं। तो देखें आलू हमारे गल चुके हैं और इसमें अब हम शामिल करेंगे पेस्ट। सारा पेस्ट आपने कंटेनर में से अच्छे तरीके से साफ़ करके निकाल लेना है, कुछ भी इसके अंदर वेस्ट नहीं होना चाहिए। तो ये मैंने पेस्ट इसमें डाल दिया है और बाकी का पेस्ट मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसमें शामिल कर दूंगी। तो इसको अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए आलूओं में। इतना खूबसूरत कलर आया है और इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। ये बहुत टेस्टी आलू बनेंगे, बहुत यूनिक से।
आपने कभी भी ट्राई नहीं किए होंगे तो ज़रूर मेरी इस रेसिपी को फॉलो करके देखें। कवर करके रख दीजिए टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए, जब तक जो है हमारे जो हमने इसमें पेस्ट शामिल किया था उसका पानी जो है खुश्क ना हो जाए और आलू अच्छी तरह उसमें पक ना जाए। अब इस स्टेज पे मैंने इसमें अंडे शामिल किए, तीन से चार अंडे या जितने भी आप पसंद करें वो डाल दीजिए। इसके अलावा मैंने एक चारकोल जो है उसका दम लगाया, इसके अंदर कवर करा और ये देखें मज़ेदार से टिक्का फ्लेवर के हमारे आलू अंडे तैयार हैं। बहुत मज़ेदार बने हैं, डिश आउट कर लीजिए। टिक्के का फ्लेवर आपको मिलेगा आलूओं में, इतनी मज़ेदार सी खुशबू आ रही है, लगेगा कि वाकई आप जो हैं कोई बारबेक्यू एंजॉय कर रहे हैं। तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी रिकमेंडेशन पे। बहुत सॉफ्ट सी ग्रेवी है इसकी, बहुत यमी सी। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो ज़रूर फॉलो कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।